नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं indian overseas bank के बारे में। देखिए स्टॉक की बात करें तो स्टॉक का प्राइस इस समय अपने फिफ्टी लगभग जो है आपको अराउंड देखने को मिल रहा है। सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में जो स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है और पिछले कुछ दिनों से रिटर्न्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं। आज की भी बात आप कर सकते हैं कि आज एक बार फिर से लगभग फाइव टू सिक्स परसेंट के रिटर्न्स आपको देखने को मिले हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली कंपनी की परफॉर्मेंस जो क्वार्टर फोर में रहने वाली है, क्योंकि देखिए फिलहाल जो है क्वार्टरली रिजल्ट्स आना स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पे कुछ ही दिनों में आपको indian overseas bank के भी रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। तो आज देखिए बेसिकली हम इसी चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं कि क्या यहाँ पे क्वार्टर फोर से पहले इसमें इन्वेस्टमेंट करना सही होगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ प्राइस एक्शन के बारे में तो देखिए यहाँ पे आज आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले हैं। एज वेल एज पिछले पाँच दिन की बात करें तो लगभग टेन परसेंट के रिटर्न्स हैं। वहीं लास्ट वन मंथ में आपके पास फोर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट के रिटर्न्स, सिक्स मंथ में आपके पास सेवेंटी थ्री परसेंट के रिटर्न्स है। वहीं पिछले एक साल में वन सेवेंटी टू परसेंट के रिटर्न्स हैं। तो रिटर्न्स वाइज स्टॉक काफ़ी अच्छा रहा है, यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस कंपनी की तरफ से देखने को मिली है। स्टॉक इस समय आपको सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में देखने को मिल रहा है। बाकी यहाँ से अगर मैं डिस्कस करता हूँ कंपनी के बारे में कि यहाँ से नेक्स्ट कैसी परफॉर्मेंस हो सकती है तो चीज़ को भी डिस्कस करेंगे। बाकी देखिए यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि काफ़ी कंपनीज अपने फाइनेंशियल ईयर का जो क्लोजिंग होती है, खास करके जो क्वार्टर फोर होता है, उसमें डिविडेंड वगैरह देती है। जैसे कुछ ही दिनों पहले या फिर कल की ही बात है, यहाँ पे एज ए ही एक पेनी स्टॉक ने डिविडेंड अनाउंस किया है, यानी कि आप कह सकते हैं कि जो आपके पास साउथ इंडियन बैंक है उसके द्वारा यहाँ पे डिविडेंड की डिक्लेरेशन के बारे में अप्रूवल मिला है कि जो फर्स्ट वीक आपके पास रहने वाला है उसी में कंपनी जो है अपने रिजल्ट्स भी अनाउंस करेगी, एज वेल एज जो है डिविडेंड भी पे करेगी। बट अभी तक indian overseas bank की तरफ से ऐसी कोई अपडेट देखने को नहीं मिली है। बट अगर आप स्टॉक की बात करें तो परफॉर्मेंस इस स्टॉक की भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो ये भी डिविडेंड दे सकता है, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से कंपनी ने परफॉर्म किया है वो जो एक डिसिप्लिन नज़र आता है, जैसे रिजल्ट्स हर एक कंपनी एक्सपेक्ट करती है, कुछ वैसे ही रिजल्ट्स यहाँ पे स्टॉक से आपको देखने को मिले हैं। काफ़ी बेहतरीन रेवेन्यू लगातार इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो वहाँ पे भी आपको सेम एज it is जो है नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। एंड जो आपके पास शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर्स के पास है, नाइन्टी सिक्स परसेंट। तो देखिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स है कंपनी के। मैं ये चीज़ पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ कि इसको आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके चलना चाहिए। बाकी देखिए अभी भी काफ़ी अच्छा मौका है, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है, एटी वन टू एट्टी टू का कंपनी का फिफ्टी टू वीक्स का हाई है, तो काफ़ी अच्छा मौका है। स्टॉक थोड़ा सा नो डाउट यहाँ पे अभी भी फिफ्टी टू वीक्स से कम है, तो यहाँ से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट गेन कर सकते हो। बाकी फिर भी देखिए आप एक बार खुद भी जरूर सारी चीज़ों को एनालिसिस कर लीजिएगा। हाँ, अगर फिर भी आपकी क्वेरी रहती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।